Bharat में कम्यूटर सेगमेंट की बाइक सबसे ज़्यादा बिकती है, जिसका reason होता है कीमत और mileage. कम सीसी के इंजन से ज़्यादा mileage मिलता है। Bharat में चार ऐसी कंपनी है जिसकी कम्यूटर सेगमेंट की बाइक सबसे ज़्यादा बिकती है। हालाँकि यह सारी कंपनियाँ बड़ी बाइक्स भी बनाती हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा छोटी बाइक की बिक्री होती है। तो आइए जानते हैं इन सभी कंपनियों की सबसे सस्ती बाइक कौन सी है। Hero. दोस्तों, hero company का सबसे सस्ती बाइक एच एफ डिलक्स है। एच एफ डिलक्स में 92.2 सीसी का air cooled four stroke single cylinder O S C fuel injected मिलता है, जो 7.91 पी एस का पावर और 8.05 एन एम का टॉर्क जनरेट करता है। इसमें फोर स्पीड गियर बॉक्स लगाया गया है और ये साठ से पैंसठ तक की mileage निकाल देती है। इसकी top speed 90 kilometre per hour है और इसका Price साठ हज़ार आठ सौ बावन से शुरू होकर तिरसठ हज़ार आठ सौ नब्बे तक की मिल जाता है। T V S. दोस्तों, tvs का सबसे सस्ती bike T V S sport है। T V S sport में एक सौ नौ पॉइंट सेवन सी सी का air cooled four stroke single cylinder E T F I fuel injected engine लगाया गया है, जो eight point two nine P S का पावर और eight point seven N M का टॉर्क जनरेट करता है। इसमें फोर स्पीड गियर बॉक्स लगाया गया है और ये साठ से सत्तर तक का mileage निकाल देता है और इसका top speed 90 kilometre per hour है और इसका Price इक्यावन हज़ार सात सौ पचास से शुरू होकर अट्ठावन हज़ार नौ सौ पच्चीस तक की मिल जाती है। bajaj. दोस्तों, bajaj की सबसे सस्ती बाइक सिटी हंड्रेड है। सिटी हंड्रेड में एक सौ दो एक सौ दो सी सी का air cooled four stroke single cylinder D T S I electronic injection लगाया गया है, जो फोर स्पीड गियर बॉक्स के साथ आता है और ये पचहत्तर से पिचासी तक के बीच mileage निकाल देता है। इसकी top speed 90 kilometre per hour है और इसका Price चौवालीस हज़ार एक सौ बाईस से शुरू होकर इक्यावन हज़ार आठ सौ दो के बीच मिल जाता है। होंडा। होंडा की सबसे सस्ती बाइक होंडा सी डी एक सौ दस ड्रीम है। इसमें एक सौ नौ पॉइंट फाइव वन सी सी का air cooled four stroke S I fuel injected engine लगाया गया है, जो eight point seven nine P S का पावर और nine point three N M का टॉर्क जनरेट करता है। इसमें फोर स्पीड गियर बॉक्स लगाया गया है और ये सत्तर से अस्सी तक के mileage निकाल देता है और इसकी top speed 90 kilometre per hour है और इसका Price चौंसठ हज़ार पाँच सौ पाँच से शुरू होकर पैंसठ हज़ार पाँच सौ पाँच के बीच मिल जाता है। तो दोस्तों, यही था कुछ ये चार कंपनियों का सबसे सस्ती बाइक।